आज हम टू Root Words करने वाले हैं। First one is C A P, C I P, C E P T, जिसका मीनिंग होता है टू टेक, लेना किसी चीज़ को, स्वीकार करना, टू गेट, पाना किसी चीज़ को, उसको हम बोलते हैं C A P, C I P, C E P T. Next root word is C A R N या C A Carn आई, जिसका मतलब होता है Flesh, मीट, मांस, या फिर मांस से रिलेटेड कुछ भी, उसको भी हम बोल सकते हैं C R N, C R N I. चलिए अब फर्स्ट Root Word के साथ शुरुआत करते हैं। First word is anticipate. So anti root word मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ, जिसका मतलब होता है बिफोर, पहले, और सी आई पी मतलब लेना या पाना किसी चीज़ को। तो एंटीसिपेट का मीनिंग हो जाएगा किसी भी चीज़ को पहले ही प्रिडिक्ट कर देना, पूर्व अनुमान लगा देना किसी चीज़ का, किसी चीज़ का अनुमान पहले ही लगाना, उसको हम बोलते हैं एंटीसिपेट करना। So anticipate means to expect something, किसी चीज़ को एक्सपेक्ट करना या प्रिडिक्ट करना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं। They fail to anticipate a full scale invasion. Invasion मतलब आक्रमण। सो वो फेल हो गए फुल स्केल इन्वेजन को एंटिसिपेट करने में, राइट। एक और example, I did not anticipate this failure. मैंने ये फेलियर एंटिसिपेट नहीं किया था, मतलब अनुमान नहीं लगाया था इस फेलियर का, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था ये फेलियर, राइट। एक और एग्जाम्पल हो सकता है, we anticipate that sales will rise next year. हम एंटिसिपेट करते हैं कि जो सेल्स हैं वो अगले साल बढ़ जाएंगी, राइट। हम अनुमान लगाते हैं इस प्रकार का। सो एंटिसिपेट का मतलब होता है एक्सपेक्ट करना या प्रेडिक्ट करना। Moving on to the next word, captivating. Capt मतलब टू टेक। सो कैप्टिवेटिंग होता है जो आपको आकर्षित करता है, जो अपनी तरफ प्रभावित करता है, आपको अपनी तरफ लेने के लिए रहता है एकदम, उसको हम बोलते हैं कैप्टिवेटिंग। जो काफ़ी अट्रैक्टिव होता है, जिसकी तरफ आप काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हो, उसी को हम बोलते हैं वो कैप्टिवेटिंग है, राइट। कैप्टिवेटिंग एक एडजेक्टिव है। So captivating means capable of attracting and holding interest, जो आपको अट्रैक्ट करने में सक्षम हो, जो आपका इंटरेस्ट होल्ड करने में सक्षम हो, जो काफ़ी चार्मिंग हो, उसको हम बोलते हैं कैप्टिवेटिंग। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं। The school is looking to hire captivating teachers. जो स्कूल है वो कैप्टिवेटिंग टीचर्स को हायर करने के लिए देख रहा है। That can keep students engaged for long periods of time, जो बच्चों को काफ़ी लंबे समय तक अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकें, उनको इंगेज रख सकें, राइट। उनका आकर्षण उस चीज़ पर बनाए रखें, पढ़ाई पर बनाए रखें, उनको हम बोल सकते हैं captivating teachers, right. So captivating means capable of attracting and holding interest. और कैप्टिवेटिंग की वर्ब फॉर्म हो जाएगी कैप्टिवेट। सो कैप्टिवेट का मतलब भी ऐसा ही होता है। अब इसके सिमिलर वर्ड्स देखते हैं। फर्स्ट वर्ड हो सकता है चार्म, इंचांट, ये मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ इसके जस्ट पहले वाले पार्ट में। बिविच, फैसिनेट, बिगाइल।
और इसी की तरह और भी वर्ड्स हो सकते हैं, attract, enrapture, delight, allure, enamour, ये वर्ड भी मैं पहले करा चुका हूँ, वू, रेविश, ये सभी इसी के सिमिलर वर्ड्स हो सकते हैं। अब इसी की तरह कुछ और वर्ड्स बन सकते हैं, जैसे कैप्चर। कैप्चर मतलब किसी चीज़ पर अपना पोजेशन बना लेना, किसी चीज़ को कंट्रोल कर लेना, उसको हम बोलते हैं कैप्चर करना। जैसे एग्जाम्पल हो सकता है, this island was captured by Australian forces in 1914। इस आइलैंड पर 1914 में ऑस्ट्रेलियन फोर्सेज द्वारा कब्जा कर लिया गया था, राइट। सो कैप्चर मतलब होता है कब्जा करना, किसी चीज़ को अपने पोजेशन में ले लेना, किसी चीज़ को कंट्रोल करना बाय फोर्स, उसको हम बोलते हैं कैप्चर करना। और इसी तरह एक और हो जाएगा रिकैप्चर। री मतलब बैक, फिर से री के दो मतलब होते हैं बैक और अगेन, लेकिन यहाँ पर हम बैक यूज कर रहे हैं। सो रिकैप्चर मतलब फिर से वापस ले लेना, टेक समथिंग बैक, जिस पर कब्जा हुआ था, जो चीज़ कैप्चर हुई थी उसको वापस ले लेना, उसको हम बोलते हैं रिकैप्चर करना। एग्जाम्पल सेंटेंस हो सकता है, arm forces have recaptured a prisoner who has been on the run for 5 days. Arm forces ने जो प्रिजनर भाग रहा था 5 दिनों से उसको पकड़ लिया है, फिर से रिकैप्चर कर लिया है उसको, राइट। और सभी एक ही रूट वर्ड से बने हैं, सी ए पी टी, जिसका मतलब होता है टू टेक, लेना किसी चीज़ को, राइट, या पाना किसी चीज़ को। Moving on to the next word, incipient. In मतलब इनटू और सिप मतलब टेक, मतलब किसी चीज़ को लेना अभी शुरू ही किया है। सो इंसिपिएंट मतलब हो जाएगा जस्ट बिगिनिंग, किसी भी चीज़ की जो शुरुआत होती है उसको हम बोल सकते हैं इंसिपिएंट। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं, since the rumour is incipient, क्योंकि जो अफवाह है उसकी अभी शुरुआत ही हुई है, वो इंसिपिएंट है अभी just. We can stop it by telling the truth immediately, हम इसको रोक सकते हैं सत्य को तुरंत बताने पर, राइट। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, because the incipient plan has no backup measures. जो इंसिपिएंट मतलब जो शुरुआती प्लान है उसका कोई बैकअप नहीं है। There is no chance it will succeed, बिल्कुल भी चांस नहीं है कि यह सक्सीड होगा, राइट, यह सक्सेसफुल होगा, उसके बिल्कुल भी चांस नहीं है क्योंकि इसका कोई बैकअप प्लान नहीं है। और इंसिपिएंट प्लान मीन्स शुरुआती प्लान, राइट। अब इसके कुछ सिमिलर वर्ड्स देखते हैं, डेवलपिंग हो सकता है, इम्पेंडिंग हो सकता है, ग्रोइंग हो सकता है, emerging, emergent, dawning, starting, inceptive, initial, nascent, embryonic, fledgling, inchoate, rudimentary, ये सभी इसी के सिमिलर वर्ड्स हो सकते हैं। Moving on to the next word, intercept. Inter मतलब बीच में, बिटवीन, सेप्ट मतलब टेक, किसी चीज को बीच में ही पकड़ लेना, किसी चीज में बाधा डालना, उसी को हम बोलते हैं इंटरसेप्ट। या किसी भी चीज को बीच में पकड़कर वहां से उसकी इंफॉर्मेशन गैदर करना, उसको भी हम इंटरसेप्ट बोल सकते हैं, राइट। सो बेसिकली इंटरसेप्ट मतलब होता है टू इंटरप्ट समबडी या समथिंग, किसी चीज में बाधा डालना, इंटरप्ट करना बीच में, उसी को हम बोलते हैं इंटरसेप्ट। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं, the R and A W uses high tech technology to intercept the communication between foreign countries and its spies. जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी है India की, वो हाई टेक टेक्नोलॉजी का यूज करती है to intercept the communication, communication को इंटरसेप्ट करने के लिए बिटवीन फॉरेन कंट्रीज और उसके स्पाइज। जो उसके स्पाइज हैं मतलब जो उसके जासूस हैं और जो दूसरे देश हैं, जो फॉरेन कंट्रीज हैं, उनके बीच की कम्युनिकेशन को वो हाईटेक टेक्नोलॉजी से इंटरसेप्ट करती है, राइट। एक और एग्जांपल देखते हैं। Rafale fighter jet is used to intercept any aircraft that attempt to enter India's air space. Rafale fighter jet जो है India का, उसको उन एयरक्राफ्ट को इंटरसेप्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है जो India के एयर स्पेस में घुसने की कोशिश करते हैं। जो India के एयर स्पेस में घुसने की कोशिश करते हैं उन सभी एयरक्राफ्ट को इंटरसेप्ट करने के लिए रफेल फाइटर जेट का यूज़ किया जाता है। Moving on to the next word, percipient. पर मतलब थ्रू, सिप मतलब टू गेट, मतलब किसी भी चीज़ को एकदम अच्छे से पा लेना, मतलब किसी भी चीज़ को एकदम अच्छे से समझ लेना, उसको हम बोलते हैं percipient. So percipient means good at noticing and understanding things. चीज़ों को नोटिस करने में और समझने में काफ़ी अच्छा होना, उसको हम बोलते हैं परसिपिएंट। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं। Sumit was very percipient about baseball because he understand the whole sport. Sumit काफ़ी परसिपिएंट है बेसबॉल के बारे में क्योंकि वो इस स्पोर्ट को काफ़ी अच्छी तरह से समझता है, पूरा समझता है इस स्पोर्ट को, राइट। सो परसिपिएंट मतलब किसी भी चीज़ को एकदम अच्छे से समझना, good at noticing and understanding things. एक और एग्जाम्पल देखते हैं। My friend was far more informed, articulate and percipient than I was. मेरा जो फ्रेंड था वो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्म था, मतलब काफ़ी ज़्यादा जानकारी थी। आर्टिकुलेट मतलब अच्छे से बोलना, जानकारी को एकदम अच्छे से बताना, एंड परसिपिएंट और अच्छे से समझना, देन आई वॉज. मेरा फ्रेंड मुझसे ज़्यादा इन्फॉर्म था, आर्टिकुलेट था और परसिपिएंट था, right. Moving on to the next word, precept. Pre का मतलब होता है बिफोर, एंटी और प्री दोनों का मतलब होता है बिफोर, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। सो प्रीसेप्ट, प्री मतलब बिफोर, सेप्ट मतलब टू टेक, मतलब जो आपको बताता है कोई भी चीज़ किस तरह करनी है, किस तरह आपको उसको लेना है, राइट। प्रीसेप्ट मतलब होता है a rule about how to behave और what to think. जो एक रूल होता है, जो एक बाउंड्री होती है या जो एक रूल होता है जो आपको बताता है कि आपको इस चीज़ को इस तरह करना चाहिए, उसको हम बोलते हैं प्रीसेप्ट। एग्जाम्पल देखते हैं। Lawyers are suppose to follow a strict precept of ethics. Lawyers को माना जाता है कि वो एक strict precept of ethics, ethics मतलब नैतिकता, जो हमारा अच्छा बिहेवियर होता है, जो हमारे अच्छे मॉरल्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं एथिक्स। मतलब एकदम स्ट्रिक्ट रूल फॉलो करते हैं एथिक्स का, नैतिकता का, अच्छे बिहेवियर का, मॉरल्स का एकदम स्ट्रिक्ट प्रीसेप्ट फॉलो करते हैं लॉयर्स, यह माना जाता है, right. So precept means a rule about how to behave और what to think. Moving on to the next word, susceptible. Sus मतलब फ्रॉम, सेप्ट मतलब टेक, मतलब ऐसी कोई भी चीज़ जिसको आप इजीली ले लो, मतलब जो आपको इजीली प्रभावित कर दे, जिसके प्रति आप काफ़ी संवेदनशील हो, उसको हम बोल सकते हैं susceptible. So susceptible means easily influenced और हार्म्ड बाय समथिंग, जिससे आप काफ़ी इजीली प्रभावित हो जाओ, मतलब आप उसके प्रति काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील हो, उसको हम बोल सकते हैं ससेप्टिबल। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं। Because James smoked for over twenty years, क्योंकि जेम्स ने बीस सालों से भी ज़्यादा स्मोक किया है, he is extremely susceptible to respiratory illness.
वो सांस की बीमारी के लिए काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील है, राइट। इस तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट रूट वर्ड देखते हैं, Carn, Carni, जिसका मतलब होता है फ्लश, मीट, मांस। चलिए अब फर्स्ट वर्ड देखते हैं, कार्नेज। तो Carn का मतलब होता है फ्लश, मतलब खून से रिलेटेड है, इसीलिए कार्नेज का मीनिंग होता है the violent killing of a large number of people, काफ़ी ज़्यादा लोगों की हत्या हो जाना, नरसंहार होना, उसको हम बोलते हैं कार्नेज। हर तरफ खून ही खून हो जाना, हर तरफ फ्लश ही फ्लश हो जाना, हर तरफ मांस ही मांस हो जाना, उसको हम बोलते हैं कार्नेज। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं, We banned a child from playing his favourite video game. हमने अपने चाइल्ड को, हमने अपने बच्चे को बैन कर दिया है उसका फेवरेट वीडियो गेम खेलने से, because of the violence and carnage it contain, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा वायलेंस, हिंसा है और काफ़ी ज़्यादा कार्नेज है, इसीलिए हमने अपने चाइल्ड को बैन कर दिया है, right. Moving on to the next word, carnal. Carn मतलब फ्लश, खून, और कार्नल का मतलब होता है connected with the human body, जो मानव शरीर से संबंधित हो, जो मानव शरीर से रिलेटेड हो, उसको हम बोल सकते हैं कार्नल। एग्जाम्पल सेंटेंस हो सकता है, a priest is suppose to ignore carnal temptations and devote his life to the church. जो प्रीस्ट होता है, जो पुजारी होता है, is suppose to ignore carnal temptation, उसको सपोज किया जाता है कि वो कार्नल टेम्पटेशंस को इग्नोर करे, ध्यान ना दे उन पर, and devote his life to the church, और अपनी लाइफ को चर्च के लिए डिवोट करे, राइट। वो शारीरिक चीज़ों को छोड़कर अपनी लाइफ चर्च के लिए डिवोट करे, right. Moving on to the next word, carnation. So carn मतलब होता है फ्लश, मांस। सो उसी से इसका ओरिजिन हुआ है, जो मांस के रंग की तरह दिखता है, ऐसे फ्लावर को हम बोलते हैं कार्नेशन। सो कार्नेशन एक फ्लावर होता है जिसमें वाइट, पिंक, रेड और येलो फ्लावर आते हैं। मेनली पिंक फ्लावर होता है, उसी को हम बोलते हैं कार्नेशन। ये तो काफ़ी ईजी है। Moving on to the next word, charnel house. Charnel house एक ऐसी बिल्डिंग होती है, अ बिल्डिंग और वोल्ट इन विच कॉर्प्स और बोन्स आर पाइल्ड, जहां पर लोगों की हड्डियों का और उनके मृत शरीर का ढेर लगा दिया जाता है, एक के ऊपर एक। पाइल मतलब एक के ऊपर एक लगा देना। उस बिल्डिंग को हम बोलते हैं चार्नेल हाउस। जो पहले युद्ध होते थे वहां पर काफ़ी ज़्यादा बर्बरता होती थी, उस टाइम पर लोग ऐसा करते थे, उस टाइम पर चार्नेल हाउस पाए जाते थे। जो क्रिश्चियंस होते थे यूरोप में, जो वो युद्ध लड़ते थे पहले, वो चार्नेल हाउसेस काफ़ी ज़्यादा बनाते थे, राइट। तो वहीं से इसका ओरिजिन हुआ है। So charnel house means a building और वोल्ट इन विच कॉर्पसेस और bones are piled. Moving on to the next word, carnival. Carn मतलब फ्लश। कार्निवल एक फेस्टिवल को बोलते हैं, a public festival that involves music and dancing in the streets in Roman Catholic countries. जो रोमन कैथोलिक कंट्रीज होती हैं वहाँ पर मनाया जाता है यह फेस्टिवल। इसमें म्यूजिक होता है और डांसिंग होती है स्ट्रीट पर, लोग हंसते हैं, गाते हैं, नाचते हैं स्ट्रीट पर, उसको हम बोलते हैं कार्निवल। फ्लश का इसमें मतलब हो सकता है यहाँ पर लोगों से। चलिए अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं। As the carnival was being set up at the state park for this week, जैसे ही कार्निवल सेट हो रहा था स्टेट पार्क में इस वीक के लिए, Passer by मतलब जो लोग वहाँ से गुजर रहे थे, could tell that a roller coaster and several spinning rides would be included. वो बता सकते हैं कि वहाँ पर रोलर कोस्टर होगा और कुछ स्पिनिंग राइड्स भी होंगी, right. Moving on to the next word, carrion, the decaying flesh of dead animals. जो मरे हुए पशु होते हैं, जो उनका सड़ा हुआ मांस होता है, जब वो मर जाते हैं, जो मांस डिके होना शुरू हो जाता है, उसको हम बोलते हैं carrion. So carrion means the decaying flesh of dead animals. Example sentence देखते हैं। Because animals are regularly killed on the highway, क्योंकि एनिमल्स रेगुलरली मरते रहते हैं हाईवे पर, there is always a supply of carrion for the scavengers. जो स्केवेंजर्स होते हैं उनके लिए हमेशा वहाँ पर कैरियन की सप्लाई होती है। स्केवेंजर वो होते हैं जो मरे हुए लोगों का मांस खाते हैं, जैसे गिद्ध होता है, वल्चर होता है, उनको हम बोलते हैं स्केवेंजर्स। और कैरियन क्या होता है? जो मरे हुए लोगों का सड़ा हुआ मांस होता है, उसको हम बोल सकते हैं carrion. Moving on to the next word, incarnadine. So in मतलब इनटू, Carn मतलब फ्लश। सो इनकारनेडाइन काफ़ी सिंपल होगा, फ्लश कलर्ड, जो फ्लश के रंग का हो उसको हम बोल सकते हैं इनकारनेडाइन, या फिर पिंकिश रेड कलर हो, जो थोड़ा गुलाबी और लाल रंग का हो, उसको हम बोल सकते हैं इनकारनेडाइन, राइट। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं। When asked to describe the suspect, suspect मतलब संदिग्ध, जब संदिग्ध को डिस्क्राइब करने के लिए बोला, people said his skin was incarnadine, लोगों ने बोला उसकी स्किन इनकारनेडाइन थी। इनकारनेडाइन मतलब पिंकिश रेड कलर की थी, right. Moving on to the next word, reincarnation. Re मतलब अगेन, Carn मतलब फ्लश, मतलब फिर से फ्लश की बॉडी में आना, मतलब फिर से बर्थ होना। रीइंकार्नेशन को हम बोलते हैं रीबर्थ, फिर से जन्म जो होता है उसको हम बोलते हैं reincarnation. So reincarnation means belief that soul appears in another body after death. जो मृत्यु के बाद दूसरे शरीर में हमारी आत्मा जाती है, उस बिलीफ को जो लोग ऐसा मानते हैं उसको हम बोलते हैं रीइंकार्नेशन। जो आत्मा का एक शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर में जाना, उसको हम बोलते हैं रीइंकार्नेशन या फिर रीबर्थ या फिर दूसरा जन्म। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं। If my mother experiences life after death, अगर मेरी माताजी मृत्यु के बाद का जीवन एक्सपीरियंस करती हैं, she wants to be transformed into a bird during reincarnation. वो चाहती हैं कि उनको एक बर्ड का शरीर मिले, एक पक्षी का शरीर मिले ड्यूरिंग रीइंकार्नेशन, उनके रीबर्थ के टाइम पर। चलिए अब कुछ इजी वर्ड्स देखते हैं जो इन्हीं दोनों रूट वर्ड से बन सकते हैं, जैसे एक्सेप्ट, किसी भी चीज़ को स्वीकार करना, उसको हम बोलते हैं एक्सेप्ट करना। To take willingly something that is offered, जो ऑफर किया गया है उसको स्वीकार करना, उसको हम बोलते हैं एक्सेप्ट करना। और किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट करने को मतलब स्वीकार करने को हम बोलते हैं रिसीव करना। सो रिसीव मतलब टू गेट और एक्सेप्ट समथिंग, किसी चीज़ को पाना या एक्सेप्ट करना उसको हम बोलते हैं रिसीव करना। और जो व्यक्ति उस चीज़ को रिसीव करता है उसको हम बोलते हैं रिसिपिएंट। सो रिसिपिएंट मतलब a person who receives something.
जो कोई पर्सन किसी चीज़ को रिसीव करता है उसको हम बोलते हैं रिसिपिएंट। जैसे मैंने आपको गिफ्ट किया, आपने मेरा गिफ्ट एक्सेप्ट किया मतलब स्वीकार किया, और फिर आपने उस गिफ्ट को रिसीव किया, फिर आपने वो गिफ्ट लिया, और क्योंकि आपने वो गिफ्ट लिया है तो आप हो गए रिसिपिएंट, राइट। सो एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना, रिसीव मतलब पाना, और रिसिपिएंट मतलब जो रिसीव करता है वो होता है recipient, right. A person who receive something उसको हम बोलते हैं रिसिपिएंट। और एक और वर्ड हो सकता है कार्निवोरस। Carn मतलब फ्लैश, वोर मतलब टू डिवोर या टू ईट, खाना किसी चीज को। सो कार्निवोरस ऐसे एनिमल्स होते हैं जो मांस खाते हैं, जो मांसाहारी होते हैं, उनको हम बोल सकते हैं कार्निवोरस। और जब हम वोरस रूट वर्ड पढ़ेंगे तो हम सारे के सारे और भी एनिमल्स पढ़ेंगे जो अलग अलग चीजें खाते हैं, right. So now it's time for quick revision. First word is anticipate, मतलब किसी भी चीज का अनुमान लगाना, उसको हम बोलते हैं एंटिसिपेट करना। कैप्टिवेटिंग मतलब काफी ज्यादा आकर्षित होती है जो चीज, जो, जो आपकी अटेंशन अट्रैक्ट कर लेती है, उसको हम बोलते हैं कैप्टिवेटिंग। कैप्चर मतलब कब्जा करना, रिकैप्चर मतलब वापस लेना, किसी चीज पर वापस से अपना कब्जा करना, उसको हम बोलते हैं रिकैप्चर करना। इंसिपिएंट मतलब शुरुआत होना किसी चीज की, उसको हम बोलते हैं इंसिपिएंट। इंटरसेप्ट मतलब अवरोधन उत्पन्न करना, मतलब किसी चीज को बीच में रोकना, इंटरप्ट करना, उसको हम बोलते हैं इंटरसेप्ट। परसिपिएंट मतलब जो किसी भी चीज को एकदम अच्छे से समझता हो, उसको हम बोल सकते हैं परसिपिएंट। प्रीसेप्ट, प्रीसेप्ट एक रूल होता है जो यह बताता है कि किस तरह बिहेव करना चाहिए और क्या सोचना चाहिए, उसको हम बोलते हैं प्रीसेप्ट। ससेप्टिबल बोल सकते हैं हम जिसके प्रति आप काफी संवेदनशील होते हैं, उसको हम बोल सकते हैं ससेप्टिबल। कार्नेज हम बोलते हैं नरसंहार को, जिसमें काफी ज्यादा लोगों की मृत्यु हो, the violent killing of a large number of people, उसको हम बोलते हैं कार्नेज। कार्नेल, कार्नेल हम बोलते हैं जो मानव शरीर से संबंधित होता है, उसको हम बोलते हैं carnal. Carnation, a white pink red और येलो फ्लावर, एक सफेद गुलाबी लाल और पीले रंग का फूल, उसको हम बोलते हैं carnation. Charnel house, a building और vault in which corpses और बोन्स आर पाइल्ड, जहां पर मृत शरीरों का ढेर लगाया जाता है, उसको हम बोलते हैं चार्नेल हाउस। कार्निवल, कार्निवल एक फेस्टिवल होता है जिसको लोग काफी खुशी से बनाते हैं स्ट्रीट्स पर। कैरियन होता है सड़ा हुआ मांस एनिमल्स का। इनकारनेडाइन फ्लश कलर्ड, जो मांस के रंग का हो, जो पिंकिश रेड कलर का हो, उसको हम बोल सकते हैं इनकारनेडाइन। रीइंकार्नेशन मतलब रीबर्थ, फिर से जन्म लेना, उसको हम बोलते हैं रीइंकार्नेशन। एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना, रिसीव मतलब किसी चीज को पाना, रिसिपिएंट मतलब जो किसी चीज को रिसीव करता है उसको हम बोलते हैं वो उस चीज का रिसिपिएंट है। कार्निवोरस होता है मांसाहारी, उसको हम बोलते हैं कार्निवोरस।
जैसा कि काफ़ी लोगों ने डिमांड की थी रूट वर्ड vocabulary की बुक की, तो हम लेकर आ गए हैं आपके लिए। थोड़े ही दिन बाद हम एक रूट वर्ड vocabulary की कंप्लीट बुक लॉन्च करने वाले हैं। इसकी hard copy as well as soft copy दोनों अवेलेबल होंगी इस वाली वेबसाइट पर। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। अगर आपके पास कोई सुझाव है इसको इम्प्रूव करने के लिए तो आप नीचे comment box में बता सकते हो। तो इसमें इस तरह से कुछ कवर किया जाएगा। पहले फर्स्ट रूट वर्ड दिया जाएगा, फिर उसका ओरिजिन बताया जाएगा, फिर एक एग्जाम्पल के द्वारा समझाया जाएगा, फिर उसके बाद सारे वर्ड्स होंगे उसी से रिलेटेड। जैसे फर्स्ट वर्ड है एक्रोबैट, इसका फोटो दिया होगा यहाँ पर, पहले मीनिंग बताया जाएगा, फिर उसकी हिंदी, फिर एग्जाम्पल, मतलब किस तरह यूज़ हुआ है, सबसे इंपॉर्टेंट यूसेज होता है, राइट। तो इसी तरह सारे वर्ड्स कवर होंगे A to Z. अगर आपके पास कोई सुझाव है तो आप नीचे comment box में बता सकते हो। अगर आप इस बुक को लेना चाहते हो तो इस लिंक पर जाकर ले सकते हो। जैसे ही ये बुक अवेलेबल होगी आपको इस लिंक पर मिल जाएगी इसकी hard copy as well as soft copy, और यह लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है।